तीन दिन तक Hospital में रहने के बाद Govinda डिस्चार्ज हो गए। Govinda को Hospital में मिलने के लिए कई लोग गए, जिसमें शिल्पा शेट्टी, रवीना टंडन और डेविड धवन का नाम शामिल है। ये वो लोग हैं जिनके साथ Govinda ने बहुत ज़्यादा काम किया है। लेकिन इसी बीच कुछ ऐसे भी नाम हैं जिनके साथ Govinda के अच्छे रिश्ते रहे हैं। Govinda ने इनके साथ खूब काम किया है, लेकिन Hospital में ना ये लोग Govinda से मिलने गए और ना ही इन लोगों ने Govinda को लेकर एक ट्वीट तक किया। इस लिस्ट में सबसे पहला नाम है शक्ति कपूर का। हम सब जानते हैं कि Govinda की फिल्मों में शक्ति कपूर ने खूब काम किया है और दोनों की जोड़ी भी बहुत जमती थी। राजा बाबू में तो शक्ति कपूर Govinda के चेले के रूप में नजर आए थे और आज भी शक्ति कपूर किसी इवेंट में जाते हैं तो वो अपनी वही वाली एक्टिंग करते हैं। शक्ति कपूर पर्सनल लाइफ में अगर बात करें तो Govinda के घर से 500 मीटर की दूरी पर ही रहते हैं। इसके बावजूद शक्ति कपूर अपने बेस्ट फ्रेंड Govinda से मिलने Hospital नहीं पहुंचे। इस लिस्ट में दूसरा नाम आता है Govinda के भांजे कृष्णा का। कृष्णा और Govinda के रिश्ते में ये मोमेंट प्यार भर सकता था। Govinda दर्द में है और कृष्णा उन्हें संभालने पहुंचते तो बहुत फर्क पड़ता। कृष्णा की वाइफ कश्मीरा तो Hospital गई थी, लेकिन कृष्णा Hospital नहीं गए। हालांकि कृष्णा के नहीं जाने के पीछे एक रीज़न था कि वो इंडिया में है ही नहीं, वो अपने कपिल शर्मा शो के लिए टूर कर रहे हैं और इंडिया से बाहर है। यही कारण है कि कृष्णा नहीं गए। उन्होंने अपने मामा से रिलेटेड पोस्ट ज़रूर शेयर की और कहा कि मामा अब ठीक है। इस लिस्ट में तीसरा नाम है sanjay dutt का। sanjay dutt के साथ Govinda ने उस वक्त काम किया जब sanjay dutt की फिल्में कुछ खास नहीं चल रही थी। जोड़ी नंबर वन, एक और एक ग्यारह जैसी फिल्मों में इन्होंने काम किया। इनकी दोस्ती बियॉन्ड फिल्म्स भी थी। उसके बावजूद Govinda के साथ इतना बड़ा इंसिडेंट हो गया और संजू बाबा नहीं पहुंचे। फैंस को ये बात बहुत अजीब लगी। इसमें चौथा नाम आता है उस एक्ट्रेस का जिसको Govinda ने स्टार बनाया। मैं बात कर रही हूँ करिश्मा कपूर की। करिश्मा कपूर को इनिशियली इंडस्ट्री में कच्ची खिलाड़ी माना गया था, लेकिन जैसे ही वो Govinda की फिल्मों में काम करने लगी वो कमर्शियल हीरोइन बन गई। करिश्मा कपूर ने Govinda के साथ कई सारी फिल्में की है जिसमें हीरो नंबर वन जैसी फिल्म भी शामिल है। करिश्मा भी Govinda से मिलने एयरपोर्ट नहीं पहुंची। इस लिस्ट में पांचवा नाम आता है उस एक्ट्रेस का जिसके साथ Govinda ने काम किया है और खुद Govinda को उस एक्ट्रेस पर क्रश था। सालों तक दोनों दूर रहे, लेकिन रिसेंटली एक रियलिटी शो में दोनों साथ में नजर आए थे और स्टेज पर परफॉर्मेंस भी दी थी। मैं बात कर रही हूँ neelam की। neelam मुंबई में ही रहती है और Govinda के साथ उन्होंने रिसेंटली एक रियलिटी शो किया था, आपके आ जाने से गाने पर डांस भी किया था। neelam भी Govinda से मिलने के लिए Hospital नहीं पहुंची, जबकि neelam के एक टाइम पर Govinda और उनके परिवार से काफ़ी अच्छे रिश्ते थे। इस लिस्ट में सिक्स्थ नेम है एक्ट्रेस rani mukerji का। rani mukerji के साथ Govinda ने कुछ फिल्में की है। हद कर दी आपने, ये फिल्म काफ़ी पॉपुलर हुई थी और एक टाइम पर Govinda और rani mukerji की दोस्ती के भी काफ़ी चर्चे हुए थे। अब जब Govinda मुसीबत में थे दर्द में थे तो rani mukerji उनसे मिलने नहीं पहुंची। जबकि बात करें rani mukerji की, तो जिस वक्त वो फिल्म इंडस्ट्री में स्ट्रगल कर रही थी तब govinda ने उन्हें काफ़ी सपोर्ट किया था। और अब बात करते हैं उस शख्स की जिसके एक फ़ोन कॉल पर govinda ने 7 दिन तक जिस फिल्म के लिए शूटिंग की थी वो फिल्म छोड़ दी थी। मैं बात कर रही हूँ भाईजान salman khan की। salman khan पर govinda ने तब एहसान किया था जब salman khan को जुड़वा फिल्म में काम करना था। govinda उस फिल्म की शूटिंग शुरू कर चुके थे, लेकिन सलमान ने कहा था कि तुम ये फिल्म छोड़ दो, तो सलमान के कहने पर govinda ने वो फिल्म छोड़ दी। govinda ने ये बात इंटरव्यू में भी कही है। govinda को सलमान ने कमबैक भी दिया। पार्टनर और सलामे इश्क में भी दोनों ने साथ में काम किया है। मीडिया में भी ये दोनों एक दूसरे की तारीफ करते रहते हैं और दोनों के फैमिली टर्म्स थे। लेकिन govinda के साथ जब ये हादसा हुआ तब सलमान ना उनसे मिलने गए और ना ही सलमान ने सोशल मीडिया पर govinda को लेकर एक पोस्ट भी की।